का आठ सालों का लंबा संगर्स और जब जीत मिली तो महज आठ दिन बाद ही एक अध्यादेश के जरिये उस जीत को बदल दिया गया दरसल केंदर सरकार कल एक अध्यादेश लेकर के आई जिसमें प्रसासनिक सेवाओं पर नियंतरन का जो अधिकार सुप्रिम कोट ने दिया था उस अधिकार को बदल दिया और एक बार फिर LG के पास पूरी ताकत दे दी गई है इस अध्यादेश को लेकर दिल्ली सरकार का क्या कहना है इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ दिल्ली सरकार की कैबिनेट मंत्री आतिशी जी है आतिशी जी इस पूरे अध्यादेश को किस नजर से दिल्ली सरकार देखती है देखे ये जो अध्यादेश कल रात को आया है ये अध्यादेश बिलकुल गहर समविधानिक है और ये सुप्रीम कोट की समविधानिक पीट के अवमानना है क्योंकि सुप्रीम कोट की समविधानिक पीट ने इस पश्ट कर दिया था कि सम्विधान दिल्ली में दिल्ली की चुनी हुई सरकार को लैंड लॉइन ओर और पुलीस को छोड़ कर पूरी ताकत देता है तो जो ताकत सम्मिधान ने दी है उस ताकत को किसी नोटिफिकेशन से, किसी अध्यादेश से, किसी कानून से भी हटाया नहीं जा सकता, छीना नहीं जा सकता लेकिन अगर आतिशी जी बात की जाए, तो इस अध्यादेश के बाद अब दिल्ली सरकार का अगला कदम क्या होगा? देखिए यह सम्मिधानिक है, इस अध्यादेश का हम विरोध करेंगे, सडक से लेकर संसद तक, कोट तक हम इसका विरोध करेंगे तो क्या कोट भी जाएगी दिल्ली सरकार इस अध्यादेश के खिलाफ? हाँ, हम अभी अपने लीगल जो हमारे कॉंस्टिटूशनल एक्सपर्ट्स हैं, कानूनी सलाकार हैं, उनसे चर्चा कर रहे हैं और उसके आध्यादेश के जरीए एक एथौर्टी बनाई गई है, जिसका प्रेशिडेंट दिल्ली के मुख्यमंत्री को बनाया गया है, लेकि दो अधिकारियों को भी इसमें मेंबर बनाया गया है, और कहा गया कि जब तक बहुमत नहीं होगा, तब तक कोई फैसला नहीं ले सकते हैं, तो एक तरीके से अधिकार देने की बात तो कही गई, लेकिन कहीं न कहीं बैक डोर से अधिकार चीना भी गया है, देखें ये बि सरकार लेगी के अंदर सरकार के नुमाइंदे लेंगे, और अगर माननीजे आहे बगाहे गलती से भी दिल्ली की चुनी हुई सरकार के हक में फैसला हो गया अथौरिटी में, तो LG सहाब उस फैसले को पलट सकते हैं, तो बिलकुल साफ है कि लोकतंतर के सिध्धानतों के खि जो ट्रिपल अकाउंटबिलिटी हमारे सम्विधान में बिल्डिन की गई है, उसके सिध्धानतों के खिलाफ है।